दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं पूरा demo देने वाला हूँ, पूरा फीचर्स बताने वाला हूँ आपको whirlpool white magic premier 7 KG washing machine. अगर आप एक best top load washing machine under fifteen thousand rupees ढूंढ रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत काम का हो सकता है, या फिर अगर आप whirlpool का टॉप लोड washing machine ढूंढ रहे हैं तो भी एक बहुत बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। अगर आपका बजट पंद्रह हज़ार रुपये या सोलह हज़ार रुपये है तो ये ऑप्शन आपके लिए बहुत बढ़िया साबित हो सकता है। तो अगर आप जानना चाहते हैं पूरा इस washing machine के बारे में, ये वीडियो देखते रहिए। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों मेरा नाम है कंचन पटेल और आप देखना शुरू कर चुके हैं Shopping Guru India. मेरा मिशन आप तक बहुत सही प्रोडक्ट रिकमेंड करना है, आपका पैसा सही जगह इन्वेस्ट कराना है और आपकी शॉपिंग को इजी कराना है। बात करें इस washing machine के बारे में, whirlpool white magic premier के बारे में, सेवन के जी में आता है। जैसा कि मैंने बताया आपकी हर फैमिली के लिए बहुत बढ़िया सूट करेगा, इंडियन फैमिली के हिसाब से बहुत बढ़िया है। सबसे पहले अगर स्पेशल फीचर की इसमें बात करें तो इसमें Spiro Wash का ऑप्शन आपको मिल जाता है और इस ऑप्शन में आपको 20 से 30% बेटर क्लीनिंग मिलती है as compare to other washing machines. तो ये एक नया टेक्नोलॉजी इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है जिसमें वाटर साइकिल जो है इनका वो एक अलग तरीके से कपड़े वॉश करता है और वॉशिंग में मदद करता है। दोस्तों अगर सबसे पहले बात करें इसके लुक्स के बारे में तो बहुत बढ़िया दिखता है। अगर आप कहीं भी washing machine रखेंगे तो बहुत बढ़िया प्रीमियम फील आपको मिल जाती है। चार कलर वेरिएंट में आपको मिलता है। सबसे पहला इसका ये डार्क ग्रे कलर है, एक लाइट ग्रे कलर है, एक बरगंडी कलर है और एक डार्क ब्लू कलर है। तो ये फोर कलर कॉम्बिनेशन आपको मिलते हैं। तो जो आपको कलर कॉम्बिनेशन सूट करता है आप वो अपने घर के हिसाब से इसे ले सकते हैं। बात करें अगर अदर फीचर्स के बारे में तो इसमें आपको स्मार्ट सेंसर देखने को मिलता है। अगर आपका वोल्टेज कम ज़्यादा हो रहा है तो ये इंडिकेट कर देगा, या फिर अगर आपका वाटर नहीं आ रहा है या फिर उसमें कुछ प्रॉब्लम्स है, कुछ कचरा जमा हो चुका है तो वो भी यहाँ आपको इंडिकेट कर देगा। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन आपको मिल जाता है। इसमें जो लिंट है, जो मेल होता है कपड़ों का, वो स्मार्ट तरीके से क्लीनिंग हो जाता है। आपको कुछ प्रॉब्लम कुछ करने की ज़रूरत नहीं, ऑटोमेटिक लिंट क्लीन का इसमें ऑप्शन दिया हुआ है। साथ में स्मार्ट डिटेक्शन, स्मार्ट डिटर्जेंट का इसमें ऑप्शन दिया है। तो आप जो क्लोथ्स डालते हैं वो ये वेट लेके और जितना डिटर्जेंट उसमें लगने वाला है ये अपने आप डिटेक्ट करके और आपको डिस्प्ले कर देगा और आपको उतना ही डिटर्जेंट इसमें डालना है और कपड़े आपके आसानी से वॉश हो जाएंगे। दोस्तों अगर बात करें स्टार रेटिंग की तो आपको 5 स्टार रेटिंग मिलती है। तो डेफिनेटली आपकी जो एनर्जी है बहुत ज़्यादा बचने वाली है, आपके बिल पे थोड़ा सा फ़र्क पड़ेगा अगर 5 स्टार रेटिंग है तो। और साथ में दो बकेट्स वाटर की सेविंग होती है हर वॉश पे, तो एक बहुत बढ़िया ऑप्शन आपको मिल जाता है वाटर सेविंग के लिए भी। और साथ में इसमें वारंटी की अगर बात करें तो टेन ईयर्स की आपको प्रोडक्ट और प्राइम मूवर पे वारंटी मिलती है, साथ ही साथ दो साल की प्रोडक्ट वारंटी मिलती है। तो टेन ईयर प्रोडक्ट ये जो मोटर वारंटी है काफ़ी अच्छा एक सौदा है आपके लिए। साथ में तीन सौ साठ वाट का इसका मोटर है। नॉर्मली अगर आप मोटर देखते हैं तो वो 270 280 तक जाता है, लेकिन इसका 360 वाट्स है, तो काफ़ी ड्यूरेबल और काफ़ी पावरफुल मोटर आपको मिल जाता है।
तो दोस्तों ये washing machine आपको ZPF technology में मिलती है और ZPF का मतलब होता है Zero Pressue Fill. तो अगर आपके यहाँ नल में पानी बहुत लो प्रेशर में आता है या फिर प्रेशर है ही नहीं तो भी 50% ज़्यादा फास्टर तरीके से पानी का इसमें इनलेट हो जाता है। तो ये भी काफ़ी अच्छी टेक्नोलॉजी है। तो दोस्तों इसमें जो सारे फंक्शंस है उसके बारे में बात करने से पहले मैं थोड़ा आपको अंदर दिखा देता हूँ। लेकिन ये जो पैनल है ये पूरा वाटर रेस्टिव है, आपके अंदर इसमें पानी जान, जाने के चांसेस बहुत कम रहेंगे, लीकेज प्रूफ है, तो आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। शॉक शॉक प्रूफ है और आपको कभी भी इलेक्ट्रिकल झटके इसमें नहीं मिलने वाले हैं, तो एक बहुत बढ़िया बात है। साथ में जब आप इसका लीड ओपन करते हैं तो आपको ये टफन ग्लास मिलता है, जो पूरा वाइट नहीं है, थोड़ा सा थोड़ा सा डार्क टाइप का है, लेकिन बढ़िया है, डिज़ाइन के हिसाब से अच्छा है। यहाँ दो आपको होल्डर मिल जाते हैं, इसमें डिटर्जेंट आता है और इसमें ब्लीच आता है। साथ में जब आप इसके अंदर देखते हैं तो बहुत बढ़िया आपको एसएस का पूरा कंटेनर मिलता है, अंदर जो टब होता है बहुत बढ़िया एसएस का दिखता है। साथ में इसमें थोड़े थोड़े उभार दिए हैं, जो क्लोथ्स की जो वॉशिंग है उसको 10 या 20% तक बहुत अच्छी इफिशियंसी देते हैं। ये जो एजिटेटर है बहुत बढ़िया है और यही Spiro Wash की टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस करता है और वाटर की अलग-अलग साइकिल को प्रोड्यूस करता है। तो कुछ इस तरीके से ये washing machine जब ओपन होती है तो दिख-, दिखाई देती है। तो चलिए आप इसके फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं, क्या-क्या बटन्स मिलते हैं, क्या-क्या उनके काम आते हैं, सारा कुछ मैं बात कर लेता हूं आपसे। whirlpool white magic premier के नाम से ये मिलता है, 7 kg इसका कैपेसिटी है। 7 kg जैसा कि मैंने बताया 6 से 7 मेंबर के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, आपको ज़्यादा सोचने की इसमें ज़रूरत नहीं है। यहाँ से हम शुरुआत करेंगे। 6th Sense टेक्नोलॉजी है तो वाटर का भी, और साथ में आपके कुछ एरर आते हैं अगर वोल्टेज में और वाटर में, तो ये आपको ईजिली शो कर देगा। यहाँ इसका पावर का बटन है, जैसे ही आप इसका बटन ऑन करते हैं तो कुछ इस तरीके से इंडिकेशन होता है और ये ऑटोमेटिकली P1 पे सेट हो जाता है। अब दोस्तों P1 क्या है, यहाँ आपको वॉशिंग के 12 मोड्स मिलते हैं, जिसमें से P1 नॉर्मल मोड है या फिर डेली मोड है, जो आपके नॉर्मली जो कपड़े होते हैं उसको धोना है अगर आपको, तो ये अल्टीमेटली जो इसका सेट बटन है वो P1 पे चला जाता है। तो आप P1 पे अपने नॉर्मली जो डेली आप कपड़े यूज़ करते हैं वो आप धो सकते हैं। दूसरा इसका मोड अगर बात करें तो P2 है, अगर आपके हेवी क्लोथ्स हैं, जीन्स हैं या फिर और कोई अलग क्लोथ्स हैं जो हेवी है, तो आप P2 के मोड पे इस पर सिलेक्ट करके इसे वॉश कर सकते हैं। यहाँ से आप सारे प्रोग्राम सेट कर सकते हैं, जैसे ये P1 है, P2, P3, ऐसे P12 तक ही चला जाता है और सबके अलग-अलग फंक्शंस यहाँ पे दिख जाते हैं। तो नॉर्मल में डेली यूज़ के लिए हैवी है अगर आपके क्लोथ्स तो आप P2 पे यूज़ करेंगे। P3 में आपको डेलिकेट मोड मिल जाता है, अगर आपके कपड़े बहुत सॉफ्ट है, आपके स्मूथ क्लोथ्स हैं, बच्चों के क्लोथ्स हैं, अगर आपको वो नॉर्मली वॉश करना है तो आप ये डेलिकेट का मोड सिलेक्ट कर सकते हैं। P4 में आपको वाइट्स मिल जाते हैं, ये बहुत बढ़िया ऑप्शन है अगर आप ऑफिस वेयर करते हैं, जाते हैं, अगर आपकी वाइट शर्ट्स हैं, वाइट क्लोथ्स हैं, तो आप P4 के मोड में उसे वॉश कर सकते हैं।
स्टेन वॉश का इसमें बहुत अच्छा ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपके कपड़े में दाग धब्बे लगे हुए हैं, अगर आप एक दिन के अंदर उसे वॉश कर रहे हैं, रिकमेंडेड जो बोला जाता है वो आप 48 घंटे या 24 घंटे में अगर वॉश करते हैं तो स्टेन वॉश का फंक्शन बहुत अच्छा है। आपके कितने भी गंदे क्लोथ्स हो अच्छे से साफ कर हो जाते हैं इसमें। इको वॉश का आपको ऑप्शन मिलता है पी सिक्स पे, और इको वॉश में आपको वाटर सेविंग अच्छे से हो जाती है और काफ़ी अच्छा ऑप्शन है ये भी। पी सेवन में आपके वुलन्स के कपड़े धुलते हैं। अगर आपके जो स्वेटर्स होती है या फिर जो भी वुलन्स के कपड़े हैं अगर आपको धोना है तो पी सेवन के मोड पे वो धुल जाएंगे। बेडशीट्स अगर आपको धोना है तो पी एट पे धुल जाएंगे। पी नाइन का जो मोड है उसमें आप निचोड़ना और उसे सुखाना, ये जो मोड है ये पी नाइन में आपको मिलता है। पी टेन में आपको बस अगर ड्राई करना है कपड़े, आपके कपड़े धुले धुलाए हैं या फिर बारिश में गीले हो चुके हैं या फिर और कोई कारण है, आपको बस ड्राई करना है तो आप पी टेन के मोड पर सिलेक्ट करके अपने कपड़े ड्राई कर सकते हैं। पी इलेवन का जो मोड है वहाँ आपको मिलता है वॉश ओनली का। अगर आपको बस कपड़े धोना ही है तो आप वॉश ओनली के मोड पे सिलेक्ट करके अपने कपड़े धो सकते हैं। और जो पी ट्वेल्व है ये एक्वा स्टोर का मोड है। अगर आप इसमें ऑलरेडी पहले से ही वाटर स्टोर करके रखना चाहते हैं, कपड़े नहीं धोना चाहते हैं, बस वाटर ही स्टोर करना है आपको और बाद में कपड़े धोना है, तो पी ट्वेल्व का मोड भी आपके बहुत काम आने वाला है। तो ये इतने सारे मोड्स आपको मिल जाते हैं जिसका मैंने आपको अलग अलग फंक्शंस बता दिया। पावर का ऑप्शन आपको मिल जाता है, प्रोग्राम यहाँ से सेट होता है। अगर आपको इन बिटवीन कुछ करना है washing machine में या आपको रोकना है, टाइमिंग सारा कुछ करना है, तो आप इस बटन से अपना वाटर वॉश का साइकिल रोक सकते हैं और दोबारा उसे चालू कर सकते हैं। यह एलईडी डिस्प्ले आपको मिलता है जिसमें आपका जो डिटर्जेंट का रिक्वायरमेंट है उसके कप्स के हिसाब से यहाँ रिक्वायरमेंट आ जाता है, या फिर स्मार्ट सेंसर अगर कुछ सेंस कर रहा है तो यहाँ पे आ जाता है। जितने भी आप मोड सिलेक्ट करते हैं वो यहाँ पे आ जाते हैं। बात करें इन फंक्शंस के बारे में तो ये सोक का ऑप्शन आपको मिलता है। ये अलग अलग washing machines में नहीं आता है, टॉप लोडिंग में कुछ washing machines में आता है। जैसे whirlpool का अगर आप white magic में दूसरा कोई ऑप्शन लेंगे तो हो सकता है कि सोक का ऑप्शन आपको नहीं मिले। तो सोक में पहले कपड़े गलते हैं, उसके बाद में वॉश का ये ऑप्शन है, तो ये धीरे धीरे स्विच होता जाता है। अगर ये इंडिकेशन बंद है इसका मतलब ये सोक हो रहा है, अगर ये इंडिकेशन बंद है इसका मतलब कि ये वॉशिंग हो रहा है, ऐसे ही आगे बढ़ता जाता है। और रिंस के ऑप्शन पे आपके कपड़े निचोड़े जाते हैं और ड्राई के ऑप्शन में आपके कपड़े सूख जाते हैं। तो यहाँ जो भी जो भी मोड इसका चल रहा होगा करंटली वो आपको यहाँ शो कर देगा। अदर फीचर्स की इसमें बात करें तो एक्स्ट्रा Express Wash का इसमें ऑप्शन मिलता है। अगर आपको कपड़े जल्दी धोना है, आपके कपड़े कम मिले हैं, आपको टाइमिंग की बचत करना है, तो अगर आप एक्सप्रेस मोड दबा देंगे तो आपका 40 से 50% तक जो टाइमिंग है वो कम हो जाएगा और कपड़े बहुत जल्दी धुल जाते हैं। यहाँ पे अगर आपको डिले का ऑप्शन यूज़ करना है, अगर आपका जो पानी है वो कम देरी से आने वाला है या फिर अभी आपका पानी नहीं है, आपके पास पानी का स्टोरेज उतना नहीं है, तो आप इसको डिले कर सकते हैं। जब आपका पानी वापस आपके पास सफिशिएंट आ जाएगा तो आप इसे ऑन कर सकते हैं और अपने कपड़े धुल सकते हैं। या फिर अगर फिक्स टाइमिंग आपको मालूम हो तो आप दो घंटे के बाद, तीन घंटे के बाद भी अपने क्लोथ्स की साइकिल चला सकते हैं और वॉशिंग चला सकते हैं। वाटर लेवल के इंडिकेशंस आपको अलग-अलग मिल जाते हैं, जैसा कि ऑटोमेटिक पे अगर आपको करना है तो ये अपने आप ऑटोमेटिक जो कपड़े के वेट है उसके हिसाब से वाटर लेता है और फिर यहाँ पे इंडिकेशन करता है कि ऑटोमेटिक पे है। वैसे ही अलग-अलग ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। तो ये रिलेट करता है ये अलग-अलग मोड्स पे। तो जो नॉर्मल मोड्स है हो सकता है कि उसमें आपको लो और मीडियम पे ही सेट करने का ऑप्शन मिले। तो अलग-अलग ऑप्शंस आपको मिल जाता है, आपको एक-एक स्विच करके देखना होगा तो आपको मालूम पड़ सकता है कि अगर आपको कम पानी यूज़ करना है और आपको नॉर्मल कपड़े धोना है तो आप इससे स्विच भी कर सकते हैं। दोस्तों वहीं एक बहुत अच्छा फीचर आपको मिल जाता है Hard water Wash का। ये वाटर वॉशिंग जो प्रोग्राम है आपके जो अंदर टब है उसके अंदर स्केलिंग नहीं होने देता, बहुत बढ़िया तरीके से वॉशिंग होती है और कपड़ों पे भी जो हार्ड वाटर का इफेक्ट है वो नहीं आने देता है। तो बहुत बढ़िया ऑप्शन है। अगर आपके यहाँ बोरिंग का पानी यूज़ होता है या फिर हार्ड वाटर आता है तो ये ऑप्शन भी आपके लिए बहुत कमाल का हो सकता है।
दोस्तों फ़ायदे तो मैंने आपको बहुत सारे बता दिए, लेकिन इसका एक छोटा सा नेगेटिव पॉइंट है, वो ये है कि ये डीडीएम टेक्नोलॉजी में नहीं मिलती है, यानी कि डायरेक्ट ड्रिवन मोटर टेक्नोलॉजी में ये नहीं मिलती है। और इस टेक्नोलॉजी की बात मैंने washing machine buying guide में की थी, तो अगर आप एक washing machine ढूंढ रहे हैं तो आपको वो वाला वीडियो भी देखना चाहिए। अगर वो वीडियो आप पूरा देख लेंगे तो आपको ईजिली समझ में आएगा कि washing machine लेते टाइम आपको क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी होगी। तो यहाँ आई बटन पे क्लिक करके आपको वो वीडियो भी मिल जाएगा, आप उस वीडियो को भी पूरा देख सकते हैं। तो वो टेक्नोलॉजी आपको यहाँ नहीं मिलती है, इन्वर्टर टेक्नोलॉजी आपको यहाँ नहीं मिलती है। उसके अलावा बहुत बढ़िया washing machine है, अगर स्पेशली आपका बजट पंद्रह हज़ार रुपये है, ये एक बहुत बढ़िया बेस्ट ऑप्शन साबित हो सकता है आपके लिए।
लास्ट फीचर है इसका, वो है चाइल्ड लॉक का फीचर। जब आप अपना मशीन ऑन कर देते हैं और वो शुरू हो जाता है, जब भी आप इसको एक्टिव कर सकते हैं, ये दोनों बटन आप साथ में प्रेस करेंगे तो चाइल्ड लॉक का ऑप्शन एक्टिव हो जाएगा, बच्चे इसे खोल नहीं पाएंगे और जब आप दोबारा इसे प्रेस करेंगे तभी ये ओपन होगा। तो बहुत बढ़िया ऑप्शन है, अगर आपके यहाँ बच्चे हैं, शरारती हैं, तो ये ऑप्शन भी आपके लिए बहुत कमाल का हो सकता है।
दोस्तों अगर बात करें इसकी प्राइस रेंज के बारे में तो आपको पंद्रह हज़ार से सोलह हज़ार के बीच में मिल जाता है। ऑफर चलते रहते हैं, तो मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां जाके आप इसके करंट प्राइस चेक कर सकते हैं और अगर आपको पसंद आए या फिर खरीदना है तो आप इजीली वहां से बाय भी कर सकते हैं।